हाई फ्रेंड्स इसलाओ लेकुम वल्कम बैक टो मैं चैनल आज मैं बहुत ही असान तरीके से शोल्डर को जॉइन करना बताऊंगी तो यह देख सकते हैं मैंने नेक बना लिया है और इसकी पूरी वीडियो मैं अल्रेडी अप्लोड कर चुकी हूँ लिंक मैं बॉक्स में दे दूँगी बस फ्रंट नेक बनाने के बाद आपको तुर्पाई नहीं करनी है जब आप शोल्डर जॉइन करेंगे तो उसके बाद हमें फ्रंट नेक की तुर्पाई करनी होती है अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक शियर सब्स्राइब जरू किजिए और डॉंट फर्गेट तु प्रेस दा बैल आइकन फॉर न्यू वीडियो नौटिफिकेशन अब यह फ्रंट नेक के ऊपर हमें यह बैक नेक रखना है और दौनों के राइट साइड अंदर की तरफ होनी चाहिए और बैक नेक की मैंने फिनिशिंग कर लिए उसकी भी वीडियो मैंने अल्रेडी अप्लोड कर दिया है लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी तो अब यह देख सकते हैं फ्रंट नेक की जो लाइन है जहां से नेक अटेच है उसी लाइन पर यह हमें बैक नेक रखना है इस तरीके से टच करते हुए और श शोल्डर हिलेंगे नहीं और इस तरीके से शोल्डर स्टिच करने के बाद वो पफेक्टली बैठेगा इसी तरीके से हम दूसरी वाली शोल्डर को भी इस तरीके से ओपन कर लेंगे ये मार्जिन उपर की साइड रहनी चाहिए और इसके उपर ये हमें बैक पार्ट रखना है उस लाइन पे और इस तरीके से हमें शोल्डर पे सिलाई लगा लेनी है जैसे हम शोल्डर जोइन करते वक करते हैं और मार्जिन जो है उपर की तरफ होनी चाहिए और इस तरीके से हमें स्टिच कर लेना है दोनों शोल्डर जोइन करने के बाद फिर हम इस तरीके से कपड़े को खोल लेंगे और ये देख सकते हैं इस मार्जिन को फिर हमें इस तरीके से फ्रंट साइट पे करना है और जो नेक वाला मार्जिन है उसको हमें डबल फोल्ड करते हुए तुर्पाई कर लेनी है जितना मार्जिन हमने एक्स्ट्रा लिया था उसी को डबल फोल्ड करते हुए हमें neck की तुरपाई कर लेनी है पहले चाहें तो आप कच्चा सलाई भी लगा सकते हैं फिर तुरपाई करें जो beginners है और फिर इस तरीके से फोल्ड करते वे आप तुरपाई कर लेंगे और ये देख सकते हैं neck कितनी finishing के साथ बना है तो आज की बस वीडियो इतनी ही है उमीद करते हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक, शियर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और तुरपाई की वीडियो भी अल्वेडी में बहुत सारी अप्लोड मैंने कर रखी है, बिगनर्स के लिए तो आप वहाँ से देखिएगा इस सूट की stitching की वीडियो इंशालला मैं कल अप्लोड करूँगी मिलती हूँ आप से नेक्स वीडियो में तब तक लिए अपना खयाल रखिए मुझे भी दूआओं में याद रखिए अला आफिस, बाए बाए, थैंक्स फा वाचिंग